तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका अपने चैनल HS technical support पे स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं सबसे बड़ी अपडेट किसानों के लिए। ये जो पोर्टल लॉन्च हुआ है e-NAM portal, तो उसके बारे में कैसे रजिस्टर करें और क्या इन्फॉर्मेशन है ये और किसके बारे में है, तो सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखें। उसके पहले मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप सरकारी योजनाएं और ई मित्र CSC से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। और हमारे चैनल पे गिवे भी चल रहा है, वो गिवे का आप पूरी डिटेल Mi A3 mobile है जो 25 अक्टूबर को प्राइज के रूप में दिया जाएगा, तो उसकी पूरी डिटेल देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप उसके बारे में जान सकते हो। तो मैं बात कर लेता हूँ e-NAM, जो e-NAM कृषि मंडी है, जो e-NAM portal लॉन्च किया गया है, जो किसान के लिए बेनिफिट है, उसके अंदर कैसे रजिस्टर करें, कैसे क्या करें, तो सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो पूरा देखें। तो चलो चलते हैं स्क्रीन पे और दिखाते हैं आपको कि ये है क्या पोर्टल, इसके अंदर किसानों की आय दोगुनी कैसे होगी और जो सरकार की नई योजना लॉन्च हुई है तो उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो चलिए अपने
तो चलो दोस्तों, हम आपको आ गए स्क्रीन पे। सरकार की नई योजना e-NAM, अब किसानों को होगा दुगुना मुनाफा, e-NAM portal, e-NAM scheme. तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। वीडियो आपको पूरा वॉच करना है। kisanon ke liye nai Yojana ये पोर्टल है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्ट आप यहाँ पे आ सकते हो। आय होगी दुगुनी किसान की, कैसे होगी तो आइए जान लेते हैं पूरी डिटेल क्या है इसमें। वीडियो पूरा वॉच कीजिए। जैसा कि मोदी सरकार ने अपनी सरकार बनने से पहले ये ठान लिया था कि वह आने वाले दिनों में किसानों की आय को दुगुनी कर देंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए मोदी सरकार ने राष्ट्रीय कृषि बाजार की स्थापना की है। ऑनलाइन की ये मंडी किसानों के हित के लिए ही है और अब तक की देश के बहुत सारे किसान इसके तहत जुड़ चुके हैं और अपनी आय को दुगुना करने या अपनी आय को बढ़ाने के लिए काफ़ी अच्छे से कार्य भी कर रहे हैं। चलिए जान लेते हैं e-NAM के बारे में। तो चलिए, राष्ट्रीय कृषि बाजार योजना e-NAM Mandi, national agriculture market. Narendra Modi की अध्यक्षता में किसानों की आमदनी को दुगना करने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय कृषि बाजार की स्थापना की। ये एक ऑनलाइन मंडी है जो किसानों के लिए अभी बहुत अच्छे से कार्य कर रही है। देश के ज़्यादातर किसान अब इस मंडी के साथ जुड़ रहे हैं और अभी करीब 1.75 करोड़ किसान इस मंडी से जुड़ चुके हैं। राष्ट्रीय कृषि बाजार e-NAM Mandi 2017 में इस मंडी से केवल 17,000 किसान ही जुड़े थे, जबकि 2018-19 में इसकी संख्या 1.75 करोड़ तक पहुंच चुकी है। किसानों को उनके फसल को बेचने पर एक उचित रकम मिल जाती है जो पूरे देश भर के किसानों के लिए होती है।
E-NAM portal. E-NAM portal पर एक इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल है जो पूरे देश के किसानों को 585 से भी अधिक मंडियों में अपने अनाज या उगाए गए फसलों को बेचने का बाजार उपलब्ध कराता है। e-NAM पूरे देश में एग्री मार्केटिंग कमेटी को एक नेटवर्क से जोड़ने का काम करता है। इसका एक मकसद एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एक उचित बाजार उपलब्ध करवाना है, जिसमें किसानों को उनकी फसल की एवज में एक सही रकम मिल सके। e-NAM portal के इसी उपलब्धता को देखते हुए किसान इस पोर्टल पर बहुत से ही तेजी से जुड़ रहे हैं। नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट के जरिए कृषि उत्पादकों को अधिक दाम मिलेगा और सरकार का ये एजेंडा है कि 2022 तक किसानों की आमदनी भी दुगनी हो जाएगी, जिसके लिए सरकार ने किसानों के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के साथ ही राज्य स्तर पर भी योजनाएं चलाई है और e-NAM portal भी विकसित कर दिया है। e-NAM portal के फायदे, चूँकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल है और इसके तहत देश के 585 मंडियों को शामिल किया गया है। इसकी सहायता से देश में विभिन्न राज्यों में स्थित कृषि उपज की मंडी को इंटरनेट के जरिए जोड़ दिया गया है। यानी कि अगर कोई बिहार का किसान अपने फसल को गोरखपुर में बेचना चाहता है तो कृषि उपज को ले जाने और मार्केटिंग करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया है। चाहे आप राजस्थान से हो, चाहे आप किसी भी स्टेट से हो, ऑल इंडिया यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा, आप इस वीडियो को पूरा देखें। किसानों को क्या फ़ायदा है e-NAM का पोर्टल का इस्तेमाल जो कोई किसान कर रहा है उसके लिए निम्नलिखित फ़ायदे हैं। देश के अलग अलग राज्य के किसान को एक उचित मंडी मिलेगी जिसमें उनके फसल के एवज में एक उचित रकम मिलेगी। e-NAM portal की सहायता से किसान और खरीदार के बीच में कोई दलाल नहीं रहेगा, यानी किसान सीधा अपना फसल खरीदार को दे सकता है। किसान और व्यापारियों के बीच इस कारोबार में स्थानीय कृषि उपज मंडी के हित को कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि पूरा व्यापार इसी माध्यम से हो रहा है। किसान को उनकी फसल के एवज में एक उचित मूल्य मिलेगा, जिससे कि किसानों को प्रोत्साहन और आय में भी बढ़ोतरी होगी। तो पहले क्या थी किसानों की सबसे बड़ी समस्या? e-NAM portal आने से पहले किसानों की सबसे बड़ी समस्या ये होती थी कि वह जो फसल उगा रहा है उस पर काफ़ी मेहनत कर रहा है, लेकिन जब बाजार में वह फसल लेकर जाता है तो वह उसको एक बिचौलियों को देता है और वह बिचौलिया उसको खरीदार के पास बेचता है। ऐसे में किसानों को बिचौलियों के द्वारा कम पैसा देकर फसल खरीद लिया जाता था और किसानों को अपनी फसल की एवज में उचित मूल्य नहीं मिल पाती थी। लेकिन इस पोर्टल से आने की से यह समस्या खत्म हो गई है। e-NAM क्या है e-NAM, तो इसके बारे में जान लेते हैं।
E-NAM एक राष्ट्रीय कृषि बाजार है जो ऑनलाइन फसलों की बिकवाली का काम करता है। खरीदार और बेचने के लिए किसान अपने आप को खुद से ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं और अपनी फसल के ऊपर से एक उचित मूल्य प्राप्त कर सकते हैं। किसानों को उनकी फसल के ऊपर उचित मूल्य दिलवाने के लिए देश भर में कृषि बाजार मंडी की स्थापना की गई है और अब ये राष्ट्रीय कृषि बाजार के रूप में कार्य करता है। E-NAM की शुरुआत 14 अप्रैल 2016 में की गई थी। इसके तहत रजिस्टर्ड होकर किसान अपनी उपज के ऊपर उचित मूल्य प्राप्त कर सकता है और अपनी उपज को देश में जहां भी चाहे वहां बेच सकता है। इस पोर्टल के आने से किसानों को अब बिचौलियों पर निर्भर होने की आवश्यकता नहीं है। वे सरकार के द्वारा जोड़े गए 585 मंडियों अपनी फसलों को सीधा बेच सकता है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के तहत काम करने वाले लघु कृषक कृषि व्यापार संघ NFC e-NAM को लागू करने वाली सबसे बड़ी संस्था है, जो कि सरकार की इस योजना में अहम भूमिका रखता है। सरकार का मकसद इस साल e-NAM में 200 और मंडियों को जोड़ने का है। साथ ही अगले साल 215 नई मंडियों को इसमें शामिल किए जा सकते हैं। देश भर में अभी करीब 2700 कृषि उपज मंडियां हैं और 4000 उप बाजार मौजूद है। e-NAM से अब दो राज्यों के बीच काम किया जाना संभव हो सका है। e-NAM पे किसानों को कैसे रजिस्टर करें? e-NAM पर किसान खुद को ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं, जिसकी प्रक्रिया हम आपको नीचे बता रहे हैं। सबसे पहले आपको किसान को इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हो। इसके बाद मैं आपको बता देता हूं क्या करना है। यहाँ पे देखो, ये मैंने फोटो दी है आपको, तो ये देख सकते हो रजिस्ट्रेशन ऐसा पोर्टल है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन, तो इस पर क्लिक करना होगा रजिस्ट्रेशन के लिए, और फिर वहाँ पे जो डिटेल मांगी गई है वो आपको फिलअप करनी होगी। तो मैं बता देता हूँ, वेबसाइट के जाने के बाद में आपको रजिस्टर्ड का एक ऑप्शन दिखेगा, जिसके अंतर्गत आपको फॉर्म का चयन करना होगा। जैसे ही आप फॉर्म का चयन करते हो, आपके सामने एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल कर आ जाती है, जिसमें आपको अपनी निजी जानकारी के साथ मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दर्ज करनी होती है। उसके बाद में यह आपका फॉर्म है, तो इस प्रकार से ये फॉर्म खुल के आपके सामने आ जाएगा। तो इसमें आपको यह आपका हो गया mobile number, mail ID, first name वगैरह वगैरह, ये आपको डिटेल्स, एड्रेस वगैरह ये फिलअप करना है ऑनलाइन। तो दिए गए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर आपको e-NAM portal की लॉगिन आईडी और पासवर्ड प्राप्त होती है, जिसकी बदौलत आप अपना लॉगिन करके राष्ट्रीय कृषि मंडी का प्रयोग कर सकते हैं। इससे संबंधित आपको कैसे मंडी में रजिस्ट्रेशन करना, अगर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट जरूर करें। और बाकी हमारे चैनल पे गिवे भी चल रहा है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो जाके आप गिवे देख सकते हो क्या है। Mi A3 mobile है जो 25 अक्टूबर को प्राइज के रूप में दिया जाएगा। नोट, अगर आप इस संबंध में कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। ऐसी ही जानकारी पाने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत।